मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले लगातार भाजपा नेताओं का पार्टी से मोह भंग हो रहा है। क्या नेताओं की नाराजगी BJP को आने वाले चुनाव में भारी पड़ेगी? इसी सवाल के जवाब को जानने की कोशिश करेंगे आज के इस वीडियो में। नमस्कार, आप देख रहे हैं Amar Ujala MP-CG और आपके साथ मैं हूं राधा बकुत्रा। इस वक्त मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव से सियासी सरगर्मी तेज हो गई है, तो वहीं ये चुनाव BJP के कार्य और Congress के विश्वास के तौर पर देखा जा रहा है। जनता के बीच जाने के लिए प्रदेश में इस समय यात्राओं और रैलियों का दौर भी देखा जा रहा है। BJP की जन आशीर्वाद यात्रा में जहां देश के कई दिग्गज नेताओं और मंत्रियों का जमावड़ा देखा जा रहा है, तो वहीं Congress ने अपनी जन आक्रोश यात्रा का जिम्मा कई नेताओं के हाथों में सौंप दिया है। अब इसी बीच चुनाव से पहले दल बदल का खेल भी साफ देखा जा रहा है, जहां BJP के कई बड़े नेताओं ने Congress का दामन थाम लिया है। एक तरफ चुनाव से पहले असंतुष्ट और नाराज नेताओं का मनाने की जिम्मेदारी वरिष्ठ नेताओं को सौंपी गई थी, लेकिन इसके बावजूद भी भाजपा से नेताओं का जो जाने का सिलसिला है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा, जिससे BJP को तगड़ा झटका भी लग सकता है और हो सकता है कि इसका असर आने वाले विधानसभा चुनाव पर भी मिले। तो वहीं पार्टी में अधिकतर नेता भाजपा छोड़ने का कारण नए लोगों के आने से पुरानों की उपेक्षा करना बता रहे हैं। उनका कहना है कि उनकी ना तो संगठन में पूछ परख हो रही है और ना ही कोई सुनवाई हो रही है। भाजपा के लिए मुश्किलें इसलिए भी बढ़ सकती है क्योंकि इनमें कई नेताओं का अपने अपने क्षेत्रों में अच्छा जनाधार रहा है। सिंधिया समर्थकों की बात की जाए तो अब तक समर्थक बैजनाथ यादव, राकेश गुप्ता, रघुराज धाकड़ और शिवपुरी जिला पंचायत के पूर्व अध्यक्ष जितेंद्र जैन गोटू Congress का दामन थाम चुके हैं। दल बदल के सिलसिले में कई पूर्व विधायक, पूर्व सांसद, विधायक और पूर्व जनप्रतिनिधि के बच्चे भी शामिल हैं। हालांकि BJP ये दिखाने की कोशिश कर रही है कि पार्टी छोड़ने वाले नेताओं से BJP की सेहत पर कोई फर्क नहीं पड़ा है, लेकिन BJP के नाराज नेताओं ने पार्टी के लिए बड़ी मुसीबत खड़ी कर दी है। तो वहीं BJP के नेताओं का Congress में शामिल होने से विरोध भी शुरू हो गया है। Congress नेताओं का कहना है कि ये नेता टिकट कटने के चलते Congress में शामिल हो रहे हैं, ऐसे में इनको पार्टी भले ही ले ले, लेकिन यदि टिकट दे दिया गया तो इसका विरोध होगा। और आपको बता दें कि हाल ही में बालाघाट के कटनी के नेता बोध सिंह का Congress ज्वाइन करने से पहले ही विरोध शुरू हो गया था। हालांकि MP में BJP की लंबे समय से सरकार है, लेकिन जिस तेजी से नेता पार्टी छोड़ रहे हैं उससे BJP की स्थिति कर्नाटक जैसी ही दिखने लगी है, जहां चुनाव से पहले नेताओं में BJP छोड़ने की होड़ लग गई थी। हालांकि अब Congress को भाजपा की सिर्फ फुटबॉल से कितना फायदा होगा ये तो आने वाला समय ही बताएगा। MP से जुड़े इसी तमाम जानकारी के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ।
अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।